Hello students, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा दस के इतिहास के सभी important dates को बताने वाले हैं जो board exam में पूछा जाता है, ठीक है। और जितने भी कक्षा दस के इतिहास में important dates हैं उन सभी को हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि रोजाना इसी प्रकार के वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड होते रहते हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात और दोस्तों, यदि आप board exam की तैयारी कर रहे हैं तो board exam से पहले इन डेट्स को याद जरूर कीजिएगा, नहीं तो मेरे बताने का मतलब क्या हुआ, ठीक है। तो सभी को याद कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पर देखो पहला डेट है दोस्तों, पहला डेट है इंग्लैंड की गौरवमयी क्रांति घटित हुई, तो कब घटित हुई थी? सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में। दूसरा है United Kingdom of Great Britain की स्थापना हुई, कब हुई थी? सत्रह सौ सात ईस्वी में, ठीक है। अब देखो दोस्तों तीसरा है लुई सोलहवें को फांसी पर लटका दिया गया। लुई सोलहवें को फांसी पर कब लटकाया गया? सत्रह सौ बानवे ईस्वी में। और देखो दोस्तों चौथा है नेपोलियन संहिता की स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ चार ईस्वी में, ठीक है। वियना शांति संधि कब हुई? अठारह सौ चौदह ईस्वी से अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर छठवां प्रश्न है फ्रांस की जुलाई क्रांति कब हुई? अठारह सौ तीस ईस्वी में। यंग इटली का गठन कब हुआ? अठारह सौ इकतीस ईस्वी में, ठीक है। इटली का एकीकरण कब हुआ? अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। और देखो दोस्तों जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? अठारह सौ छाछठ से अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। दसवां प्रश्न है प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में और ये खत्म हुआ था उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में, ठीक है। फ्रांसीसी क्रांति कब हुई? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, ठीक है। बारहवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी भारत वापस आए, कब आए थे? उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। और चलिए दोस्तों आगे भी आपको दिखाते हैं। तेरहवां देखिए, प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में। लखनऊ समझौता एवं होम रूल आंदोलन हुआ उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, ठीक है। अब देखो पंद्रहवां क्वेश्चन, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था बिहार में? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी से अठारह के बीच में, ठीक है। और देखो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पंजाब के अमृतसर में, ठीक है। और रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। खिलाफत आंदोलन एवं असहयोग आंदोलन कब हुआ? उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, ठीक है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेज में और वहाँ की भी इंपॉर्टेंट डेट आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आ चुके हैं नेक्स्ट पेज में और चलिए यहाँ की इंपॉर्टेंट डेट आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखो चौरी चौरा कांड का, चौरी चौरा जो घटना हुई थी वो गोरखपुर में हुई थी पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को, ठीक है। और देखो बीसवां है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। इक्कीसवां है पूना समझौता हुआ था उन्नीस सौ बत्तीस में, ठीक है। और बाईसवां देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में। और व्यक्तिगत सत्याग्रह कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में, ठीक है, व्यक्तिगत सत्याग्रह। और देखिए चौबीसवां द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ? उन्नीस सौ से 45 तक, यानी उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच द्वितीय विश्व युद्ध हो गया था, ठीक है। पच्चीसवां देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? 1942 ईस्वी में। और इसके, इसके बाद छब्बीसवां है दोस्तों, चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। और सत्ताईसवां है दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? 1600 ईस्वी में, ठीक है। तो जितने भी important dates थी दोस्तों वो हमने आपको बता दिया है, और यदि अभी तक आपने इनको याद नहीं किया है तो एग्जाम से पहले याद जरूर कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और ये काफ़ी हद तक एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।